हेलो वेलकम गैस वेलकम टो मैं चैनल तो आज हम बरन जारे गोबी मंचूरीन या गोबी चिली तो यहां इसके लिए मैंने सबसे पहले जो गोबी रहता है फ्लावर उसे में ऐसे कट कर लिया था आप साइज छोटा पड़ आपकी सबसे कर सकते और फिर इसके अंदर मैंने प पंदरा के बाद मैंने से दो बार अच्छी से गोबी को अच्छी से धोने के बार यह हम एने ने पत्ली में पानी-गर्म के लेकल रख दिया था और वह पानी-गर्म होते ही मिनने उसे अंदर गोबी दाल दी थी हमें गोबी को जादा नहीं पकानाए मतलब लो टू-मेडि के लिए दिया था जो पूरा पानी निकल जाने के बाद और अच्छे से थंडी होने के बाद उसके अदर हमें दो चमच कान सी अच्छी कोट कर ले लिया था और च्रय कोट अगर का अगर रिधा कोट हो जाएगा तो जो चुब बैटर लगाने वाले है वो भी आच्छे सी लग जाएगा मतलब यहां मेने पाच बड़े चमच लिया था और सेम रेशियो में मैंने पाच बड़े चमच मैदा याने की रिफाइंड फ्लोर लिया था आपको रेशियो ध्यान रखना है जितना चमच पाउन्टोर जेगा उतन अच्छा आता है और एक बड़ा चमच स्वया सॉस और यहां मेने अध्रकलस इंच पेस्ट ठालीस के अंदर और नमव स्वादन सार इसे हम मैं अच्छे से मिक्स कर लेना है एक्शली में कलर डालना पहले बूल गई थी इसके बात मैंने कलर दाला था तोट देर बाद अग अधम समूद बैटर करने वहां हमें बैटर बनाति समय पानी के क्थम फोड़ा थोड़ा स्टेप स्टेप इसने पारि डालना एक ही साथ अगर पानी डाल दोगे थो बैटर पतला ठालना था फिर थोड़ा सा अट्रेक्टिव रगता है बच्चों को खाने में हमने थोड़ थोड़ा पानी मिक्स करकी एक अच्छा सा स्मूध बैटर कर लेना है अगर बैटर एक दम प्रॉपर होगा तो मतलब जो गोभी हो अच्छे से कोट हो पाएगी और फिर उसके बार मतलब उसकी कोटिंग भी नहीं निकलेगी और जो हमारी जो मंचुरे नो भी अच्छे हो पा अबर कर दिये थोड़ा थोड़ा बैटर डाल की यह मैंने कड़ाई गरम करें के लिए रख दी और हम लोग जैसे पकोड़े मतलब तलते हैं वैसे हमें इस अच्छे से फ्राइक कर लेना है हमें द्धहान रखना है कि हमें एक बार में नहीं फ्राय करना है हमें इसे डबल कि डबल फ्राइ करने का रिजन क्या है में किको थोड़ा सा क्रिस्प वो जाते है और जीक्ष्ट्रोय भी निकल जाएगा तो यहां जो मैंने कीटी सपप्र जो निकले रख धा फोड़ा फक्रिक में कहीं सब्सक्राइल कर में सब्सक्राइब कर तो तो सब्सक्राइब गड़ना चाहिए उसके लागत ऊपीं सब्सक्राइब सत्पराइब पुर मन MASno लेकिन मैं चिली बना रही उसलिए आपको दिखा रहे है कि चिली में कैसे बना थे यहां मैंने एक चमच तेल गरम कर लिया था उसके अंदर अधर क्लसिंग की पेस्ट लिया थी और यहां मैंने जो मतलब क्याप्सी कम है यहां कि डभु मिर्ची उडा ली थी और फिर इसके मतलब आदा कफी मैंने पानी डालता ज्यादा पानी मैंने नहीं डाला था क्योंकि मतलब मुझे जादा ग्रेवी के पसन नहीं है एज़िटी साफी से ऐसे फ्राइ करके भी खा सकते हैं वैसे भी टेस्ट में काफी अच्छे लगते हैं और फिर यहां मैंने ऐसे गरमा गरम सफ किया था जादा दिन तक सौते नहीं किया था अगर इसी पर आपको अच्छे लगी तो लाइक किजिए चैनल को सब्सक्राइब किजिए और शेयर किजिए कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं थैंक्स पो वाचिंग से यू नेक्स वीडियो बाए बाए